हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है Udit Narayan Vishwakarma और स्वागत है आप सभी का Udit Pharmacy के यूट्यूब चैनल पे। फ्रेंड्स, आज है सोमवार और आप सभी को पता है कि मंडे को इस यूट्यूब चैनल Udit Pharmacy पे आप सब जो भी कमेंट करते हो सभी कमेंट को कलेक्ट करने के बाद उसमें जो बहुत ज़्यादा इंटरेस्टेड कमेंट होते हैं, बहुत ज़्यादा बार जो पूछे गए होते हैं, वैसे कमेंट का कंप्लीट आंसर दिया जाता है। तो आज के इस वीडियोज में यकीन कीजिए बहुत ही इंटरेस्टेड इंटरेस्टेड कमेंट है आप सभी के, तो वीडियो को एंड तक देखिए, हो सकता है शायद इसमें आपका भी कमेंट शामिल हो। तो यहाँ पर लेते हैं एक हमारे अभिषेक मदेशिया भाई जी हैं जिनका कमेंट कुछ इस प्रकार से है। क्या लिखे हैं ये कि सर मेरा बीएससी फाइनल ईयर है, राइट, यानी बीएससी इनका फाइनल ईयर है। अब ये चाहते हैं कि इसके आगे एमएससी करें या फिर डी फार्मा करें या बी फार्मा करें, किसमें अच्छी जॉब लगेगी। तो बेसिकली देखिए इस तरह का आपका भी कुछ डाउट, कुछ संदेह है फार्मेसी फील्ड को लेकर, क्योंकि यहाँ पर बात किया गया है फार्मेसी में कि अगर आप बी ऑलरेडी अपना बीएससी कर रहे हैं या फिर बीएससी फाइनल ईयर चल रही है, उसके बाद आप एमएससी न करके, बिकॉज ज़्यादातर लोग जो करते हैं कि अपने ही सेक्टर में आगे बढ़ना चाहते हैं, ऐसा नहीं कि स्टार्टिंग में अपना इंटरमीडिएट के बाद कोई डिफरेंट सेक्टर, कोई डिफरेंट सेक्टर, कोई डिफरेंट सेक्टर, तो डेफिनेटली आपका यहाँ पे जो है सेक्टर चेंज हो जाएगा। लेकिन अगर आप ज़्यादा जॉब की बात करेंगे तो एजुकेशन सेक्टर से रिलेटेड जो भी जॉब है अगर वो आप करना चाहते हो तो डेफिनेटली आपको बीएससी के बाद एमएससी वगैरह करना चाहिए। हालांकि उसके बारे में डीप नॉलेज मुझे नहीं है, राइट नो। यहाँ पर हम बात करते हैं डी फार्मा या बी फार्मर आप करना चाहते हैं तो डेफिनेटली कर सकते हैं, लेकिन जब आपका ग्रेजुएशन ऑलरेडी फाइनल ईयर है बीएससी, तो बीएससी के बाद मैं रिकमेंड करूंगा कि आप कीजिएगा भी फार्मेसी में तो डिप्लोमा कीजिएगा, बिकॉज आपके पास ग्रेजुएशन की डिग्री ऑलरेडी है। अगर आप बी फार्मा करने आएंगे तो आपको ज़्यादा टाइम देना पड़ेगा, यहाँ पे चार साल टाइम देना पड़ेगा और ग्रेजुएशन की भी डिग्री आपके पास दो हो जाएगी। तो बहुत से लोग हैं, पढ़ाई कितना भी कीजिए कमी होती है, बहुत से लोग तो बहुत ज़्यादा you know कि उनके पास डिग्री डिप्लोमा सर्टिफिकेट होते हैं, तो आप भी करना चाहें तो कर सकते हैं। बट अगर फार्मेसी में अच्छी जॉब की तलाश अगर आप करना चाहते हैं अपना एजुकेशन सेक्टर जो भी आप बीएससी करें वो छोड़ करके, तो डेफिनेटली आपको डी फार्मा करना चाहिए, राइट। आगे आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो यहाँ पे मेरा एक और क्वेश्चन है, देख सकते हैं हमारे एक भाई जी का है जिनका नाम हमसे कट गया है, जो भी है क्वेश्चन पे यहाँ पे आप ध्यान दीजिए। हेलो सर, सर हमको खुद का मेडिकल सेंटर ओपन करना है, राइट, ओके जी। डी फार्मा करें बट सर हमको आगे भी पढ़ना है, राइट, भाई जी को आगे पढ़ाई करना है, तो क्या ये डी फार्मा करे या फिर कौन सा कोर्स करे, राइट, ये चीज़ आप पूछो हमसे, प्लीज़ रिप्लाई मी। ओके जी, मैं आपको रिप्लाई देता हूँ। अगर आपको मेडिकल स्टोर यानी अपना मेडिसिन का बिजनेस करना है और आप डी फार्मा करने के प्लान बना रहे हैं और आगे साथ में आपको स्टडीज भी करना है, तो देखिए यहाँ पे आपको जिस अकॉर्डिंग आप कंफर्टेबल हैं वो आप कीजिए। बट मैं आपको बता देता हूँ कि अगर आप डी फार्मा भी कर लेते हैं, जो कि आपने यहाँ पे मेंशन किया हुआ है डी फार्मा, डी फार्मा करने के बाद भी आप मेडिकल स्टोर ओपन कर सकते हैं, राइट। अब आगे स्टडी की बात आएगी तो आपको तीन साल टाइम देना पड़ेगा लेटरल एंट्री जब आप लीजिएगा बी फार्मा में तो, लेकिन बी फार्मा में डायरेक्ट एडमिशन लीजिएगा तो आपको चार साल टाइम देना पड़ेगा। तो यहाँ पे आपको डिपेंड करता है कि आपका फाइनेंशियल बजट क्या है, आपकी फैमिली की कंडीशन क्या है, आपको पढ़ा सकते हैं या नहीं पढ़ा सकते हैं। इसके साथ साथ ये भी मैटर करता है कि आप पढ़ने में कितने अच्छे हैं, राइट। क्योंकि गवर्नमेंट कॉलेज वगैरह से आप चाहें तो आप बी फार्मा भी कर सकते हो कि आगे आपको स्टडी ही करना है तो अभी जो आप जॉब करेंगे या काम करेंगे या मेडिकल स्टोर ओपन करेंगे वो चल के आगे कीजिएगा। तो इस तरह का कोई भी क्वेश्चन हो आप अपने से आइडिया लगाइए ना कि हमको करना क्या है। बेसिकली जो चीज़ें हम बता रहे हैं बेसिक डी फार्मा करेंगे दो साल में कंप्लीट हो जाएगा, डी फार्मा के बाद अपना मेडिकल स्टोर ओपन कर सकते हैं, उसके बाद बी फार्मा करना चाहेंगे तो तीन साल में होगा, लेटरल एंट्री लेकर के एडमिशन ले सकते हैं। लेकिन आगे आपको कंटिन्यू स्टडी ही करना है तो क्यों नहीं स्टडी करने के बाद ही अपने बिजनेस सेक्टर में घुसे, ये भी हम कर सकते हैं। डिपेंड करता है कि मेरा फाइनेंशियल बजट क्या है स्टडी के लिए, राइट। तो ये है करेक्ट, उम्मीद है पसंद आया होगा ये आंसर आपको। इस तरह का आपका भी कुछ डाउट होगा तो शायद क्लियर होगा होगा। एक भाई का यहाँ पे देखिए कमेंट है, और ऐसे लोगों से या फिर ऐसे भाई से मुझे थोड़ी सी नाराज़गी होती है बिकॉज इसलिए कि देखिए भाई यहाँ सबसे फर्स्ट में, क्योंकि अगर आप ऐसे ऐप पे कमेंट करते हो वीडियोज़ में तो सबसे फर्स्ट में क्या होता है कि नीचे से ऐसे ऊपर कमेंट होता है, राइट जी। तो सबसे फर्स्ट में भाई का कमेंट ये है, पहला नंबर पर कमेंट ये है, देन दूसरा नंबर पर कमेंट ये है। क्या है सर, हमने आपका ऐप ज्वाइन कर चुका है, राइट, यानी ज्वाइन कर चुके हैं, मैंने सेकेंड ईयर की फ़ीस जमा कर दी है। ओके, अब यहाँ तक तो ठीक है, ठीक है जी, अच्छी बात है आपने कोर्स ज्वाइन की। लेकिन दूसरा इनका क्वेश्चन क्या है, सर प्लीज़, ओके जी एक रिक्वेस्ट है, ओके किस लिए सर, डी फार्मा का राइट सेकेंड ईयर का केमिस्ट्री का इम्पोर्टेंट आंसर आप एक वीडियो बना दीजिए, राइट, डाल दीजिए। इनका कहने का मतलब है आप बना दीजिए या ऐप पर डाल दीजिए, जो भी आप कहना चाहते हैं। लेकिन मैं यहाँ पे स्टार्टिंग बोला कि ऐसे लोगों से मुझे थोड़ी सी नाराज़गी होती है बिकॉज इसलिए क्योंकि हमने सभी सब्जेक्ट का सेपरेट लाइव क्लास चलवा रखा है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पे, मॉडल पेपर पे, और वो भी वैसे नहीं कि जो प्री रिकॉर्डेड वीडियो है शायद उसमें कभी कभी ऐसे भी कि एजुकेटर थोड़े नॉर्मल से, लेकिन लाइव क्लास में जो है अराउंड उनको टेन ईयर प्लस का एक्सपीरियंस है। अगर हम बात करते हैं जो ए के श्रीवास्तव सर आपके लिए हैं फार्मास्यूटिकल केमिस्ट्री सेकेंड ईयर की, उनको अराउंड ट्वेंटी ईयर का एक्सपीरियंस है। तो बहुत ही बेहतरीन क्लासेस हैं, बहुत ही बेहतरीन जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का कलेक्शन है वो है जिसमें कंप्लीट एक्सप्लेन किया गया है। देन जो भी मॉडल पेपर हल कराया गया है, प्रीवियस ईयर का पेपर हल कराया गया है वो अलग से है। तो अगर आप उन्हें नहीं देखोगे, आप सिर्फ फी पे करोगे तो भाई मेरे ऐप पे मत आया करो, क्योंकि फी पे करने का कोई मतलब नहीं अगर आप स्टडी नहीं करोगे तो। अब ऐसा भी नहीं है कि आप एक नॉर्मल से नहीं कहीं six seven eight nine ten के स्टूडेंट हो कि आपके लिए वीडियोज़ को रिमूव करके रखा जाए, फिर आपको स्पेसिफिक नोटिफिकेशन दिया जाए, फिर अपलोड किया जाए तो आप पढ़ोगे, क्योंकि आप खुद समझदार हो। अगर आप बुक ले करके अपने अलमारी में अपने रेक में सजा करके रखते हो, पढ़ोगे नहीं तो कुछ नॉलेज मिलेगा नहीं। एज इट इज से यहाँ पे फीस पेमेंट करने का मतलब ये नहीं हुआ कि आपके अंदर वो नॉलेज घुस जाएगा। जो हमारे लेक्चर्स हैं, जो वीडियो लेक्चर दिए हुए हैं, जो पीडीएफ दिए हुए हैं, जो आपको यहाँ पे ऐप पे जो टीचर्स पढ़ा रहे हैं उसको पढ़ना पड़ेगा, टाइम देना पड़ेगा। ऐसे आप सोचोगे कि इंडिविजुअली हमारे लिए कुछ करे तो भाई पॉसिबल नहीं, क्योंकि ऐप पे अभी के टाइम पे मैं देख रहा था अराउंड पाँच हज़ार प्लस स्टूडेंट हैं अलग अलग कोर्सेज में मिल करके।
अब ऐसे नॉर्मली समझिए तो हमारे पास नॉर्मली एजुकेटर की संख्या कितनी है भाई, मैक्सिमम से मैक्सिमम हमारे पास टेन प्लस एजुकेटर है बस, वो भी इसमें से ज़्यादातर पार्ट टाइम है, तो पॉसिबल तो नहीं है। तो ये चीज़ें हैं, इस चीज़ों को समझिए और ख़ुद में एक समझदारी दिखाइए, आप बड़े हैं और अच्छे से स्टडी कीजिए। आगे चलते हैं, नेक्स्ट कमेंट हमारा क्या है, ठीक है, भाई जी का कुछ चैनल होगा ए टू जेड। ओके जी, सर जी प्लीज़ बता दीजिए हमारे फिजिक्स और केमिस्ट्री बहुत कमज़ोर है। ओके जी, अ, क्या डी फार्मा में एडमिशन लूँ please sir, pick my question. Okay जी, यानी कि आपका जो है केमिस्ट्री और इसके साथ फिजिक्स बहुत कमज़ोर है। ओके जी, कितना कमज़ोर है, बहुत कमज़ोर है तो ठीक। अब बात आती है कि डी फार्मा में एडमिशन लूँ या ना लूँ, प्लीज़ बता दीजिए। तो मेरे भाई डिप्लोमा एक बहुत ही बेसिक कोर्स है और जितने लोग इंटरमीडिएट अपना पास आउट हो जाते हैं कितने परसेंट से, पचास परसेंट प्लस, तो उनकी जो है एलिजिबिलिटी हो जाती है कि वो डी फार्मा कर सकते हैं, डी फार्मा में एडमिशन ले सकते हैं। ऑन एन एवरेज में बात कर रहा हूँ, अदरवाइज फोर्टी फाइव पे भी एडमिशन मिल जाता है। इसी के साथ मैं बोलूँ तो सिर्फ आप पास हो डी फार्मा करने के लिए, इंटरमीडिएट अगर सिर्फ आप पास हो किस सब्जेक्ट के साथ, फिजिक्स, ठीक, केमिस्ट्री और बायोलॉजी, अगर बायोलॉजी नहीं है तो मैथ्स भी चलेगा आपका, यानी फिजिक्स केमिस्ट्री ये आपका कंपलसरी है, इन दोनों में से कोई एक भी रहेगा तो आपका हो जाएगा। परसेंटेज कितना चाहिए, मिनिमम एक एवरेज रख करके चलते हैं हम यहाँ पे, मिनिमम नहीं एवरेज पचास मिनिमम पास आउट होना चाहिए। तो अगर वो एलिजिबल आप हैं तो आप कर सकते हैं। अब कितना भी कमज़ोर है वो मैटर नहीं करता है, राइट जी, क्योंकि फिजिक्स केमिस्ट्री या फिर मैथ आपको डी फार्मा में नहीं पढ़ने होते हैं। आगे चलते हैं, नेक्स्ट जो कमेंट है मेरे पास दुर्गेश यादव जी का है, क्या लिखे हैं, सर फर्स्ट ईयर में पास हो गया हूँ, बैक नहीं लगा है, प्लीज़ जी प्लीज़ बता दीजिए कि सेकेंड ईयर का पेपर कब होगा दो हज़ार तेईस में। ओके जी, अभी पेपर में बिल्कुल बहुत ज़्यादा आपके पास टाइम है, क्योंकि एकेडमिक कैलेंडर जो है मैं बात कर रहा हूँ यहाँ पे B T E U P की, यानी board of technical education Uttar Pradesh की। पिछले साल अराउंड जून में एग्ज़ाम हुआ था आपका, तो आप मान करके चलते हैं कि जून में इस साल भी एग्ज़ाम होगा, तो अराउंड मई या जून, मई जून के बीच में आपका एग्ज़ाम हो सकता है, मे बी जुलाई भी जा सकता है। तो आप ये तीन महीनों का मान लीजिए, लेकिन हाँ एक ऑन एन एवरेज आप मई ही मान करके चलिए, तो जनवरी फरवरी मार्च अप्रैल मई, पाँच महीने सीधे सेपरेट आपके पास दो हज़ार तेईस का है। और अभी भी ये वीडियो जब आप देख रहे हो, शायद में भी आप नवंबर में ही देख रहे होगे, दिसंबर तो नहीं आया होगा, या हो सकता है आप लेट कर दो दिसंबर में देख रहे हो, तो आप पास करेक्ट छः महीने का टाइम है। तो ऑन एन एवरेज मान के चलो कि छः से सात महीने आपके पास टाइम है स्टडी के लिए। स्पेसिफिक बात क्या हो भाई, B T U P board की, बाकी आप किस बोर्ड या किस यूनिवर्सिटी से हो उस पर डिपेंड करता है, राइट ना। आगे चलते हैं, नेक्स्ट जो हमारा यहाँ पे कमेंट है बहुत इंटरेस्टेड कमेंट है। इस तरह से काफ़ी लोगों का कमेंट आता है। सागर राव जी, राइट जी, सर डबल लाइसेंस मिल सकता है डी फार्मा के बाद बी फार्मा करे तो? इस तरह के क्वेश्चन पे मैं बहुत बार वीडियोज बनाता हूँ, बहुत बार लाइव में पिक करता हूँ, बहुत बार अपने इंस्टाग्राम जिसका आईडी है Udit Pharmacy यूजर आईडी है, आप सर्च कर सकते हैं इंस्टाग्राम पर, मैं फॉलो भी कर सकते हैं। वहाँ पे मैं जब लाइव आता हूँ तो काफ़ी स्टूडेंट का इस तरह डाउट होता है, देन वो डाउट हम इंडिविजुअली ऐसे कॉल पे आई थिंक ऐसे लाइव होकर के कनेक्ट करके हम क्लियर करते हैं। तो डेफिनेटली भाई नहीं, एक व्यक्ति का एक ही लाइसेंस बन सकता है। जिस तरह से आधार कार्ड एक ही बनता है, जिस तरह से आपका ड्राइविंग लाइसेंस एक ही बनता है, उसी प्रकार से ये भी एक होता है आपका DL, that means drug licence. Driving licence भी होता है तो एक अलग लाइसेंस है, वो ड्राइविंग करने के लिए ये ड्रग लाइसेंस है, तो ये भी आपका एक ही बनेगा। इसमें चाहे आप डी कर लो, चाहे आप बी कर लो, चाहे आप एम कर लो, चाहे भले नहीं आप पीएचडी कर लो, लेकिन आपके पास लाइसेंस एक ही बनेगा। बट एजुकेशनल क्वालिफिकेशन जो है आपका उस पर ऐड रहेगा कि आप क्या करके फार्मासिस्ट बने हो, राइट नाउ जी। एक व्यक्ति का या एक फार्मासिस्ट का चार या पाँच या छः या दो या तीन लाइसेंस बिल्कुल नहीं हो सकता है, राइट जी। आगे आते हैं, एक हमारे पास और कमेंट है जो कि लास्ट कमेंट है, बहुत इंटरेस्टेड है राज जायसवाल जी का। सर डी फार्मा के बाद क्लिनिक खोल सकते हैं या नहीं? तो भाई डी फार्मा के बाद क्लिनिक खोल सकते हैं नहीं, अगर इस आंसर को मैं सीधे सीधे दूं तो डी फार्मा ना लिख करके डायरेक्ट लिखोगे सर हम, राइट जी, सर हम क्लिनिक खोल सकते हैं कि नहीं? तो क्लिनिक कोई भी खोल सकता है, लेकिन डॉक्टर अपॉइंटमेंट करना पड़ेगा आपको, डॉक्टर को अपने पास रखना पड़ेगा। एक फार्मासिस्ट क्लिनिक नहीं चला सकता है, नहीं वो डायग्नोस कर सकता है, नहीं ट्रीटमेंट कर सकता है, नहीं इंजेक्शन, काफ़ी चीज़ें होती है, तो डॉक्टर रखना पड़ेगा आपको। बाकी आप क्लिनिक खोल सकते हो। बाकी ऐसे डी फार्मा का कोई यहाँ पे वैल्यू नहीं है। जस्ट लाइक लोग हमसे बहुत से लोग क्वेश्चन पूछते हैं कि सर हम बीए कर रहे हैं, क्या डी फार्मा कर सकते हैं? नहीं, तो मैं करेक्ट आंसर देता हूँ भाई कि बीए कर रहे हो वो मैटर नहीं करता, मैटर ये करता है कि आप इंटरमीडिएट पीसीएम या पीसीबी से किए हो या नहीं। अगर इंटरमीडिएट किए हो तो बीए को अपने साइड रखो, आप डी फार्मा कर सकते हो। इसी प्रकार से अगर आप क्लिनिक ओपन करना चाहते हो तो डॉक्टर हायर करो, आप मैनेजर बनो, आप फार्मासिस्ट बनो, वहाँ का जो भी है मैनेजिंग डायरेक्टर जो रहोगे आप ही रहोगे। बाकी जो कार्यक्रम है आपके हॉस्पिटल के अंदर, जो भी कार्य है, डॉक्टर हैं, स्टाफ है, नर्सेस हैं, वो सारा अलग मेंटेन करने वाले होंगे, उसको मैनेज करने वाले, राइट ना। तो ये है कमेंट, इस सप्ताह का कमेंट वाकई में काफ़ी इंटरेस्टेड इंटरेस्टेड कमेंट थे, शायद आपको अच्छा लगा होगा। बाकी आपके भी कुछ डाउट हैं फार्मेसी फील्ड से रिलेटेड, स्टडी से रिलेटेड, तो you know कि आप भी कमेंट कर सकते हो वीडियोज़ के नीचे, मैं आपको आंसर ज़रूर से ज़रूर दूंगा। इसी के साथ मैं आपको बता दूं कि जो कोर्सेस वगैरह यहाँ पे स्टडी वगैरह की बात हो रही थी, तो आपको अगर कुछ संदेह होगा, कुछ डाउट होगा, समझ नहीं आया होगा, तो हमारा एक बहुत ही प्यारा सा कम्युनिटी है Udit Pharmacy क्लासेस नाम से, हमारा प्ले स्टोर पे ऐप मिल जाएगा, जहाँ पे आपको कंप्लीट एजुकेटर हैं जो डी फार्मा फर्स्ट ईयर और डी फार्मा सेकंड ईयर का कंप्लीट लेक्चर प्रोवाइड करते हैं, क्योंकि नंबर आपकी स्क्रीन पे आ रहा है, इस नंबर पे आप कॉल कर सकते हैं।
और जो भी आपका डाउट वगैरह वो क्लियर कर सकते हैं। डी फार्मा फर्स्ट ईयर में है या डी फार्मा सेकंड ईयर में है, एग्जिट एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं या एंट्रेंस एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं या जी पैड नाइपर या ड्रग इंस्पेक्टर या फार्मासिस्ट एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं, तो Udit Pharmacy एप्लीकेशन एक ही सोल्यूशन आपको है जहाँ पे बहुत ही बेहतरीन, बहुत ही कम फीस में आपको कंप्लीट क्लासेस कराई जाती हैं। बाकी का डिटेल वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है या एप्लीकेशन डाउनलोड करके प्ले स्टोर से आप चेकआउट कर सकते हैं स्टोर के ऑप्शन पर क्लिक करके। हेल्पलाइन नंबर भी आपके पास तो है ही, आप कॉल भी चाहें तो कर सकते हैं, लेकिन कॉल करने का टाइम जो है विशेष ध्यान दे लीजिएगा, सुबह आठ बजे से लेकर के शाम छः बजे के बीच में ही आपको कॉल करना होगा, तभी आपका कॉल पिक होगा। उम्मीद है फ्रेंड्स कि वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद है वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। फिर मिलते हैं किसी और भी इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ, तब तक के लिए सभी को नमस्कार, बाय बाय।